सब्सक्राइब किजिए मेकेनिक ग्यान चेनल को और बेल आइकन को दवाईए लेटेस मेकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो नमस्कार मैं हूँ रवी खरकाटे और मेरे यूटीब चेनल मेकेनिक ग्यान में आप सभी लोग का स्वागत है दोस्तो जैसे कि आप इस्क्रीन पे देख पार है हमारे पास है असो क्लेरियन की 25 सोला कारगो माडल और दोस्तो इसमें क्या प्रॉब्लम था चलिए हम उसके बारे में बात कर लेते हैं जाम हो चुका है अब जाम होने का कारण क्या है चलिए हम आगे इस वीडियो में पूरे डीटर्स में बटाने की कोसिस करते हैं तो चलिए दोस्तों हम ज़िए को ज्यादर देविन करते हैं वीडियो को स्टाट करते हैं है है तो दोसते जैसे की स्क्रिम पर Zo kadar आप देख पा रहा है हमें इस गाड़ी का चेमबर को पर ऑपन किया और चैमबर को उपन करने औरो हमें छोटा च्छोटा मेल्ण घ्युक्त89 है जो कि हमें समझ में जा रहा है कि मेटल किस चीज़ का है और क्या है और उसके בाद दोस्तों हमने हैड को भी उपन किया है को और और को अब करने के बाद में हैड में तो ऐसा कुछ प्रॉल्लम नहीं मिला बर दोस्तों कफ रॉकर ओर रॉकर शाफ और सब सारा कुछ पूसराड वोगरे बैंड हो चुका है चलिए हम थोड़ा सा जो किस प्रकार से बैंड हुआ है आपको दिखाते हैं और किस प्रकार से रॉकर टूटा है वो भी दिखाते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों रॉकर और रॉकर आर्म किस प्रकार से सारे के सारे एक एक करके सारे त जारन क्या है वो भी हम आगे इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो चलिए थोड़ा सा हम वीडियो को जूम करते हैं और आपको दिखाते हैं किस प्रकार से रॉकर रॉकर वेकर तूटे विये हैं तो देख सकते हैं दोस्तों पूरी रॉकर साथ ही बैंड हो चुकी है रॉकर र हलका हलका सा मेटल आया हुआ है अब उसके बाद दोस्तों हमने हैट को ओपन कर लिया तब इंजन फ्री नहीं हो रहा था उसके बाद दोस्तों हमने क्या करना है अब हम टाइमिंग प्लेट को खोल कर देखते हैं और टाइमिंग प्लेट खोलने के बाद में हम आपको बतात यह होता है है और उपनद करके देखते हैं दोस्तो की इसमें क्या प्राब्ल्म है तो देख सकते हैं दोस्तो जैसे यह हम्म टैमिक इनिक से अचेन ठीक है और टाइमिंग प्लेट के ऊपर भी थोड़ा सा मार आ गया है तो चलिए हम इसे थोड़ा सा बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद में आपको बताते हैं कि और इस टाइमिंग प्लेट के अंदर जो गेर हैं इसमें कौन सी कौन से क्या क्या डेमिज भी है ठीक है तो बाद देखते हैं चलिए हम आइडल गेर को तो दोस्तो आइडल गेर जो की एकदम सही साथ दीख रहा है कोई दिक्कत नहीं है तीत वगरे टोटली प्रॉपर एकदम सही तरीके से है इतना सारा नुकसान होने का जो मेन कारण है आइडल गेर का जो बोल्ट है वो खुल गय गेर के पास में चलते हैं तो दोस्तो देख सकते हैं यह जो आइल पॉम का गेर है हलका हलका डेमेज हुआ है ठीक है उसके बाद दोस्तो जो नीचे वाला जो क्रेंक का मेन गेर है यह पूरा डेमेज हो चुका है यह उपर से सही साथ दीख रहा है पर दोस्तो आपको नीच गेर का बोल्ट नहीं खुलता तो ये प्राब्लम नहीं आती ठीक है तो दोस्तों आप लोगों ने देखा इस इंजिन में क्या क्या प्राब्लम निकला है और इसका मेन कारण है आइडल गेर आइडल गेर का बोल्ट खुल गया और बोल्ट खुलने से क्या होता है जो केमसाप का गेर है उस गेर को जाम कर दिया ठीक है तो जाम करने के बाद में जैसा जो पूसराड है ना उपर निसे होता है वो एकदम मतलब चल चला ही नहीं ना चलने के वज़े से सारे पूसराड बेंड हो गया राकर टूट गया राकर आम टूट गया उसका ब्रेकेट टूट गया राकर साथ तक बेंड हो गया और सारे बुज़रा टूट गया तो दोस्तो यहाँ वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेट बक्स में लिक कर बता है और वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तो तो ला बाइ दस तो